बहुत दुख होता है जब कोई किसान अपनी जो फसल है उसको औलाद की तरह पालता है और उसके बाद में वो जो गेहूं है किसी अन्य व्यक्ति के कारण उसको हानि पहुंचती है। जैसे कि आप ये खेत देख रहे हो, इसके अंदर किसान ने दो कनाल जगह के अंदर डब्ल्यू एच बारह सौ सत्तर जो बीज है, जो नया बीज पिछले साल लॉन्च हुआ था, वो लगाया हुआ था। लेकिन किसी बंदे ने क्या किया, किसी भी पर्सनल अपना उनका कोई मैटर होगा, I think कि मतलब दुश्मनी निकालने के लिए उसने क्या किया, जो अपना नॉन सेलेक्टिव herbicide होता है, जिसको आप राउंड अप वगैरह बोल सकते हो या फिर ग्रामोक्सान बोल देते हो, उसका जो छिड़काव है वो टैंकी में डाल के कर दिया और इस जो किसान की गेहूं है वो दो कनाल के अंदर बिल्कुल ख़राब हो चुकी है। किसान साथियों, अगर आपको कोई पर्सनली मैटर हो, आपका किसी भी टाइप की अगर आपके दुश्मनी निकालनी हो, तो ज़रूरी नहीं होता कि किसान की फसल को ही टारगेट बनाया जाए। आप उस बंदे से डायरेक्टली बात कीजिए। अब इन्होंने काफ़ी मेहनत की हुई थी, बड़ी मुश्किल से वो बीज मिला था, लेकिन किसी बंदे ने ये ऐसा अगर कदम उठाया है तो गलत है। देखिए भाई साहब, आप भी खेती करते हो, कल को आपकी गेहूं को अगर बंदा नुकसान पहुंचा दे तो कितना दुख होता है। चलिए बात इस किसान की है तो इनको बोला है कि इसके ऊपर कोई भी अगर आप खुराक वाली स्प्रे डालते हो तो इसकी रिकवरी नहीं होने वाली, क्योंकि जितने भी पत्ते हैं वो डैमेज हो चुके हैं, उनका जो क्लोरोप्लास्ट है वो भी डिस्टर्ब हो चुका है, इसलिए इसके अंदर जो रिकवरी है वो नहीं होगी। इससे अच्छा है कि आप इस दो कनाल जगह के अंदर मूली का बीज वगैरह लगा दो, क्योंकि करीबन आठ दस हज़ार रुपये की तो मूली इस खेत के अंदर हो जाएगी, ताकि आपका जो खर्चा है वो भी निकल के बाहर आ जाए। रिक्वेस्ट करता हूँ किसान साथियों, कोई भी किसान किसी भी तरह की अगर आपके अंदर आपसी बहस हो जाती है तो कृपया करके फसल को टारगेट ना बनाएं, क्योंकि फसल किसान की औलाद की तरह होती है और औलाद को बड़ा ही नाजुक तरीके से पाला जाता है। आपको तो सिर्फ पाँच मिनट लगते हैं उसको नुकसान पहुंचाने के लिए। किसान साथियों, इस बात को थोड़ा सा ध्यान ज़रूर रहे। पर्सनली दुख होता है जब कोई किसान ये बात बताता है कि मेरे खेत में किसी बंदे ने ये नुकसान कर दिया। आप भी सोच के देखो, आप भी किसान हो, आपको कैसा फील होता है जब आपकी कोई फसल है वो ख़राब कर दे। बल्कि अपने खेत के अंदर अगर कोई डंगर पशु आ जाता है ना, अपने घर का भी अगर पशु खुलाकर अपने खेत के अंदर चला जाता है तो भी आप उसको क्या कि लाठी से पीटते हैं, मारते हैं कि हमारी गेहूं को नुकसान पहुंचा दिया या फिर जो अन्य फसल है वो इस पशु ने नुकसान पहुंचा दी। अगर कोई इंसान ऐसा करता है तो ये सबसे बड़ी शर्मनाक बात है। धन्यवाद किसान साथियों।